हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम कक्षा 10 के जीव विज्ञान के सबसे महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्न को कराएंगे, जिसमें आप सभी को 60 ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्न कराएंगे कि आपके बोर्ड के एग्जाम में 100% यही प्रश्न आने वाला है। फ्रेंड्स, इन 60 प्रश्नों को सिर्फ पढ़ लीजिए, जीव विज्ञान के इससे बाहर एक भी प्रश्न नहीं जाने वाला है। ये एक प्रकार का ब्रह्मास्त्र की तरह काम करेगा, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। मात्र ये प्रश्न हल करके आप बोर्ड के एग्जाम में चले जाइए, जीव विज्ञान की एक भी प्रश्न इससे बाहर नहीं आएगा। आप सभी जब बोर्ड के एग्जाम दे के आएंगे तो आपके विज्ञान के पेपर में जितने भी जीव विज्ञान के प्रश्न पूछे गए हैं उसका स्क्रीनशॉट करके आप सभी को दिखाएंगे कि देखिए इस 60 प्रश्न में से कितने प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में आए हैं। ठीक है, तो आप एक सेकंड के लिए भी वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। ठीक है, और जितने भी प्रश्न हैं इन सभी प्रश्नों को आप जरूर एक जगह नोट कर लीजिए। देखिए आपके सामने पहला नंबर का सवाल क्या है कि मनुष्य में वृक्क एक तंत्र का भाग है जो संबंधित है, यानी आपको बताना है कि वृक्क किससे संबंधित है। ऑप्शन है पोषण से, श्वसन से, उत्सर्जन से या परिवहन से। तो आप सभी को पता है कि जो वृक्क होता है वह एक उत्सर्जन का काम करता है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही होगा। ठीक है, अगला नंबर प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है कि स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक है, यानी कि स्वपोषी जब होता, जब स्वपोषी पोषण पेड़ पौधे में होता है तो उस समय कौन-कौन सी आवश्यकता पड़ती है। देखिए सी ओ टू तथा जल, जब स्वपोषण होता है पेड़ पौधे में तो कार्बन डाइऑक्साइड और जल की आवश्यकता पड़ती है। इसके अलावा क्लोरोफिल भी होता है और सूर्य के प्रकाश की भी आवश्यकता होती है। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। जिस प्रकार से ऑप्शन लिखे हैं सेम टू सेम इसी प्रकार से बोर्ड के एग्जाम में आप सभी को प्रश्न अदम यही ऑप्शन भी देखने के लिए मिलेगा। ठीक है, तो सभी प्रश्नों को एक जगह जरूर आप लिख लीजिए। तीसरा नंबर का प्रश्न है कि अलैंगिक जनन मुकुलन द्वारा होता है, यानी इसमें बताना कि ऑप्शन में कि जो अलैंगिक जनन मुकुलन द्वारा होता है तो किसमें होता है, अमीबा में, प्लाज्मोडियम में, ईस्ट में होता है या लिशमानिया में होता है। यहाँ पे शब्द को एक ध्यान दीजिए कि यहाँ पे अलैंगिक है, अलैंगिक जनन के द्वारा जो मुकुलन होता है वह ईस्ट में होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला नंबर सवाल देखते हैं। देखिए यहाँ पे चौथा नंबर का पराग कोश में होता है। आपको बताना है कि जो पराग कोश होता है, पराग कोश में क्या होता है, तो आप सभी को पता है कि पराग कोश में परागकण होते हैं। इसका सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही होगा, इसे आप याद रखिए। यहाँ पे टोटल आप सभी को बता दें कि 60 क्वेश्चन सिर्फ जीव विज्ञान के कराएंगे। इसी साठों क्वेश्चन में से आपके जीव विज्ञान के एक भी प्रश्न बाहर नहीं जाएगा। आप इसको 100% लिखित ले लीजिए। ठीक है, देखिए पांचवा नंबर का है कि किसे ऊर्जा का सिक्का या मुद्रा के रूप में जाना जाता है, यानी ये प्रश्न बहुत बार रिपीट होता है कि ऊर्जा का सिक्का किसे कहते हैं या मुद्रा के रूप में किसे जाना जाता है, तो वो जाना जाता है एटीपी को। किसको जाना जाता है? एटीपी को। अगला प्रश्न देखिए छठवां नंबर का, कि निम्न में से कौन सा एक केवल जंतु में पाया जाता है। आपको यहाँ से बताना है कि जंतु में जो पाया जाता है केवल जंतु में होना चाहिए, पेड़ पौधा में नहीं होना चाहिए। देखिए श्वसन, तंत्रिका तंत्र, हार्मोन, वृद्धि। देखिए जो पेड़ पौधा होता है उसमें श्वसन की क्रिया होती है, हार्मोन भी होता है और वृद्धि भी होती है पेड़ पौधे में, लेकिन उसमें तंत्रिका तंत्र यानी मस्तिष्क पेड़ पौधा में नहीं होता है, तो जंतुओं में पाया जाता है, तो जंतुओं में तंत्रिका तंत्र पाया जाता है। इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? बी वाला ऑप्शन सही होगा, इसे लिख लीजिए। अगला नंबर देखिए सवाल क्या है सातवां नंबर का, मेंडल ने अपना प्रयोग निम्न में से किस पौधे पर किया था? तो आप सभी को पता है कि मेंडल ने अपना प्रयोग मटर के पौधे पर किया था। तो इसका सही जवाब क्या होगा? ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। यहाँ पे ध्यान दीजिए कि यहाँ पे ऑप्शन में दिया है, आप इसके साथ में उद्यान मटर याद रखिए। कौन सा मटर? अ, कौन सा मटर? उद्यान मटर, ठीक है, उद्यान मटर। ऑप्शन में ये भी आपको देखने के लिए मिलता है उद्यान मटर। इसका सही जवाब क्या होगा? ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला नंबर देखिए आठवां नंबर का सवाल क्या है, क्लोरोफिल अवशोषित करता है, यानी आपको बताना है कि जो पेड़ पौधों की जो हरी पत्तियां होती हैं प्रकाश संश्लेषण के द्वारा क्लोरोफिल की आवश्यकता पड़ती है, तो क्लोरोफिल उस समय किस चीज़ को अवशोषित करता है? ऑप्शन है जल को अवशोषित करेगा, खनिज लवण को, प्रकाश की ऊर्जा को या ऑक्सीजन को। तो क्लोरोफिल जो होता है प्रकाश की ऊर्जा को अवशोषित करता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए नौ नंबर का सवाल क्या है कि मानव में भ्रूण को पोषण मिलता है, यानी कि जो मानव होता है उसमें जो भ्रूण होता है, भ्रूण को कहाँ से पोषण मिलता है? अंडाशय से मिलता है, प्लेसेंटा से मिलता है, वृक्क से मिलता है या फैलोपियन ट्यूब से मिलता है। देखिए इसका जो मानव में जो भ्रूण बनता है ना, वो भ्रूण को पोषण कहाँ से मिलता है? तो फैलोपियन ट्यूब जो होता है, एक प्रकार का ट्यूब होता है उसमें, तो फैलोपियन ट्यूब से भ्रूण को क्या मिलता है? पोषण मिलता है। तो इसे याद रखिएगा। ठीक है, अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल दसवां नंबर का है कि निम्न में से कौन विषमपोषी नहीं है। आपको देखिए ये बताना है विषमपोषी नहीं है, यानी कि इसमें आपको विषमपोषी नहीं है बताना है। जैसे यहाँ पे हो गया आपका फफूंदी, फिर इसके बाद है फीता कृमि, इसके बाद ईस्ट है, मनी प्लांट है। तो विषमपोषी कौन सा नहीं है? तो ये मनी प्लांट जो होता है विषमपोषी नहीं होता है। अगला नंबर देखिए सवाल देखिए, मानव में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? तो मानव में गुणसूत्रों की संख्या टोटल कितना होता है? छियालीस, आप सभी को पता है। फ्रेंड्स जितने देखिए यहाँ पे टोटल साठ प्रश्न आपको करा रहे हैं, साठ प्रश्नों को देखिए और लास्ट में वीडियो में, जिस कमेंट बॉक्स में ये बताइए कि साठ क्वेश्चन में से आपने कितने क्वेश्चन का आंसर करेक्ट किया है। तो आप आ, कमेंट ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। देखिए बारहवां नंबर का क्वेश्चन क्या है आपका, निम्न में से कौन मानव में मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है। ये प्रश्न कई बार रिपीट होता है। तो देखिए मादा में जो होता है अंडाशय, जो नर हो, मादा होती है, यहाँ पे मादा जो होता है उसमें अंडाशय होता है, गर्भाशय होता है, डिंब वाहिनियाँ होती है। यहाँ पे क्या होती है, डिंब वाहिनियाँ होती हैं। लेकिन जो शुक्रवाहिका होती है मादा जनन तंत्र में नहीं पाया जाता है। मादा जनन तंत्र में क्या होता है, अंडाशय व गर्भाशय और डिंब वाहिनियाँ हो गया, जबकि शुक्रवाहिका आपका नर जनन तंत्र में पाया जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए तेरह नंबर का कि कौन सा जीन प्रारूप शुद्ध गोल बीजों को प्रकट करता है। यानी यहाँ यहाँ पे देखिए क्या है कि जीन प्रारूप शुद्ध गोल बीज, यानी यहाँ पे बताना शुद्ध गोल बीज को कौन प्रकट करता है। तो यहाँ ऑप्शन में देखेंगे तो डबल आर, वो कैपिटल डबल आर ये शुद्ध बी गोल बीज को प्रकट करता है, तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए चौदह नंबर का सवाल, आप लोग पेपर में देखेंगे ये प्रश्न कई बार रिपीट हो चुका है। पादपों में जाइलम का कार्य होता है, तो जाइलम का क्या क्या होता है, तो आप सभी को बताएं कि यहाँ से ज ले लीजिए और यहाँ से ल ले लीजिए और इस प्रकार मिलता है जल, यानी कि जल का संवहन कौन करता है, तो जाइलम करता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि पादपों में जाइलम का जो कार्य होता है जल का संवहन करना होता है, ठीक है। आपसे आप प्रश्न इस प्रकार से भी पूछ सकता है कि जल का संवहन कौन करता है, तो जाइलम करता है, ठीक है। अगला नंबर देखिए आपका पंद्रह नंबर का सवाल है कि वह प्रक्रिया जिनमें जटिल कार्बनिक अणु सरल अणुओं में टूट जाते हैं, ठीक है। आपको यहाँ क्या बताना है कि जटिल कार्बनिक अणु है उस सरल अणुओं में कब टूटते हैं, कैसे टूटते हैं, आपको बताना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कि जो जटिल कार्बनिक अणु होते हैं सरल अणुओं में जो टूटता है अपचयित अभिक्रिया के द्वारा टूटता है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए आपके सामने सोलह नंबर का सवाल है। देखिए आपको जितने भी साठ क्वेश्चन करा रहे हैं बस इतना पढ़ लीजिए ना, आपके जो जीव विज्ञान के बहुविकल्पी प्रश्न पूछते हैं उस इस साठ क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन भी आपका बाहर नहीं जाएगा, ठीक है। बस साठ क्वेश्चन को आप एक बार पढ़ के जरूर जाइएगा बोर्ड के एग्जाम में। देखिए क्या है, चर्मदाह या पेलेग्रा रोग निम्न में से किस विटामिन की कमी से होती है। तो यहाँ पे देखिए क्या दिया है, चर्मदाह दिया है और पेलेग्रा रोग दिया है। किस विटामिन की कमी से होती है, तो ये विटामिन बी फाइव की कमी से होता है। किसके कमी से, बी फाइव विटामिन की कमी से। यदि मनुष्य में बी, विटामिन बी फाइव की कमी आती है तो चर्मदाह या पेलेग्रा रोग हो जाता है, ठीक है। अगला देखिए क्या है आपका सत्रह नंबर का कि हीमोग्लोबिन महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हीमोग्लोबिन महत्वपूर्ण भूमिका कहाँ पे निभाता है, तो श्वसन की प्रक्रिया में हीमोग्लोबिन महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए कि फ्लोएम द्वारा भोजन का स्थानांतरण होता है, ठीक है, किस रूप में होता है ये बताना है। यहाँ से एक प्रश्न याद रख सकते हैं कि फ्लोएम जो होता है भोजन का स्थानांतरण पेड़ पौधों में करता है। एक तो सवाल यही से बन जाएगा। अब यहाँ से पूछ रहा है कि जो फ्लोएम जो होता है वो भोजन के रूप में जो पेड़ पौधा में भोजन को स्थानांतरण करता है किस रूप में होता है? ऑप्शन को प्रोटीन के रूप में करता है, वसाओं के रूप में, सुक्रोज के रूप में या वसी अम्लों के रूप में। इसका सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। फ्लोएम द्वारा द्वारा भोजन का जो स्थानांतरण होता है सुक्रोज के रूप में होता है। अगला प्रश्न देखिए आपका, अगला प्रश्न 19 नंबर का क्या है कि मेंडल के अनुसार मटर के शुद्ध लंबे पौधे का जीन प्रारूप होता है। आपको बताना है कि शुद्ध लंबे, अभी गोल वाला बताया तो गोल वाला क्या था, गोल जब पूछेगा तो कैपिटल डबल आर हो जाता है। अब शुद्ध लंबे पौधे के रूप में पूछ रहा है तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा आपका, कैपिटल टी कैपिटल टी हो जाएगा। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगले प्रश्न को देखते हैं। यहाँ पे देखिए आपका अगला प्रश्न क्या है, बीसवां नंबर का, स्वपोषी पोषण हेतु क्या आवश्यक है? तो ये प्रश्न तो अभी बताएं कि सी ओ टू तथा जल, क्लोरोफिल, प्रकाश, और यहाँ पे इसका सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसलिए कि स्वपोषी पोषण होता है तो उसमें इन सभी की आवश्यकता पड़ता है। ये प्रश्न आपको दोबारा आ गया यहाँ पे। अगला देखिए, मूत्र का निर्माण होता है, तो मूत्र का निर्माण कहाँ पे होता है? तो आप सभी को पता है कि मूत्र का निर्माण कहाँ पे होता है, तो वृक्क में। तो वृक्क में जो होता है मूत्र का निर्माण होता है। अगला प्रश्न देखिए, जिस प्रश्न का आंसर आपको आ रहा हो फ्रेंड्स कमेंट बॉक्स में आप लिखते चले जाइएगा कि इस प्रश्न का कौन सा ऑप्शन सही है, ठीक है। इससे आपको क्या होगा कि वो प्रश्न आपको याद हो जाएगा, ठीक है। देखिए बाईसवां नंबर का है कि लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है, यानी लार जो होता है उसमें कौन सा एंजाइम होता है। ऑप्शन देख लीजिए, पेप्सिन उसमें होता है, या एमाइलेज होता है, या ट्रिप्सिन होता है, या लाइपेज होता है। तो लाइप देखिए लार जो होता है आपका उसमें कौन सा एंजाइम होता है, तो लार में जो होता है आपका, यहाँ बताइए कौन सा सही जवाब होगा। तो इसका सही जवाब आपको हो जाएगा एमाइलेज, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है, तो एमाइलेज पाया जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, मनुष्य के हृदय में कोष्ठकों की संख्या कितनी है, यानी कि जो मनुष्य का हृदय होता है उसमें कोष्ठकों की संख्या कितनी होती है बताना है। एक होता है, दो होता है, तीन होता है या चार होता है। तो मनुष्य के हृदय में जो कोष्ठकों की संख्या होती है टोटल चार होता है। तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए, द्वार कोशिकाएं पाई जाती है। आपको बताना है कि जो द्वार कोशिकाएं होती है उसमें क्या पाया जाता है, जड़ों द्वारा, जड़ों होता है, रंध्रों, वात्र रंध्रों या सभी में होता है। यानी द्वार कोशिकाएं पाई जाती है तो आपको किसमें पाई जाती है ये बताना है ना कि द्वार कोशिकाएं किसमें पाई जाती है। देखिए इस प्रश्न का सही जवाब होगा बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि द्वार कोशिकाएं रंध्रों में पाई जाती है। अगला प्रश्न देखिए, पौधों में कायिक प्रवर्धन के लिए कौन सा भाग अधिक अनुकूल है। आपको यहाँ कायिक प्रवर्धन के लिए बताना है कि कौन सा भाग सबसे अधिक अनुकूल होता है। ऑप्शन दिया है आपका यहाँ पे देखिए, तना होगा, पत्ती होगा, जड़ होगा या प्रकलिका होगा? तो देखिए कायिक प्रवर्धन का मतलब बस समझ लेंगे आप ना, तो इसका आंसर आप आसानी से बता सकते हैं। जैसे गुलाब का पौधा देखे होंगे तो आप उसको काट के उसके तने को दूसरे जगह यदि लगाते, लगा देते हैं तो एक नया पौधा आपका बन जाता है, तो उसी को कहते हैं कि कायिक प्रवर्धन कहते हैं। यहाँ पे क्या होता है, सबसे अधिक अनुकूल क्या होता है, तो तना होता है। इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला भाग और ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, तो कायिक प्रवर्धन के बारे में आप समझ गए होंगे। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं 26 नंबर का। तो 26 नंबर का है कि जाइगोट में गुणसूत्रों की संख्या होती है, तो आपको जाइगोट बताना है उसमें गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है। तो इसका गुणसूत्रों की संख्या टू एक्स होता है, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन आप याद कर लीजिए। अगला प्रश्न देखिए 27 नंबर का क्या है कि मुकुलन द्वारा मुकुलन पाया जाता है, यानी मुकुलन बताना है किसमें पाया जाता है। प्लेनेरिया में पाया जाता है, हाइड्रा में पाया जाता है, लिशमानिया में पाया जाता है या सभी में पाया जाता है। तो जो मुकुलन पाया जाता है वह हाइड्रा में पाया जाता है, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए आपका क्या है, मस्तिष्क उत्तरदायी है, यानी मस्तिष्क किसके लिए उत्तरदायी है? सोचने के कार्य के लिए उत्तरदायी है, शरीर संतुलन के लिए, हृदय स्पंद के लिए, सभी कार्य के लिए। तो मस्तिष्क आप सभी को पता है कि मस्तिष्क के द्वारा आप सोच भी सकते हैं, शरीर का संतुलन भी होता है, हृदय का स्पंदन भी होता है। तो यहाँ पे इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। मस्तिष्क जो उत्तरदायी होता है सभी कार्य के लिए उत्तरदायी होता है। अगला प्रश्न 29 नंबर का देखिए, प्रचलित रूप से ऊर्जा गृह कहलाता है। इस प्रश्न को बस एकदम याद कर लीजिए, ऊर्जा गृह किसे कहते हैं। सीधे सीधे यही प्रश्न आपसे पूछता है कि ऊर्जा गृह किसे कहते हैं। ऑप्शन है क्लोरोप्लास्ट को कहते हैं, राइबोसोम्स को कहते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया को कहते हैं या लाइसोसोम्स को कहते हैं। तो ऊर्जा जो गृह कहा जाता है वो कहा जाता है माइटोकॉन्ड्रिया को। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न आपको क्या है, जीवाश्म ऊर्जा का स्रोत है। अब देखिए यहाँ पे बस आप मतलब समझ जाएंगे ना, जीवाश्म मतलब क्या होता है, तो आप इसका आंसर आसानी से बता सकते हैं। देखिए जीवाश्म मतलब होता है जीवों के अंश के द्वारा, जैसे आपका क्या होता है पेड़ पौधा सड़ गया इससे, या जीव जंतु मनुष्य जो पृथ्वी के नीचे दब गए, वो उससे जो आपका ऊर्जा के रूप में स्रोत मिलता है वो किससे मिलता है। तो देखिए आप सभी को पता है कि जल विद्युत तो होगा नहीं, पवन नहीं होगा, सौर ऊर्जा नहीं होगा, तो इसमें क्या होगा, पेट्रोलियम। पेट्रोलियम जो होता है जीवों के अंशों से मिलकर बना होता है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके अलावा आप याद रख सकते हैं कि जैसे कोयला हो गया, कोयला, प्राकृतिक गैस हो गया, पेट्रोलियम हो गया, मिट्टी का तेल हो गया, ये सभी क्या होते हैं, जीवाश्म ऊर्जा के स्रोत होते हैं। ठीक है, यानी कि जीवों के अंशों के द्वारा इसका निर्माण हुआ है, इसीलिए जीवाश्म ऊर्जा का स्रोत कहलाता है। ठीक है, अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल है 31 नंबर का, कि केवल प्रोटीन के बने होते हैं। आपको यहाँ ध्यान देना है, सवाल में पूछ रहा है केवल प्रोटीन के बने होते हैं। ऑप्शन है क्लोरोप्लास्ट बना होता है, लाइसोसोम्स बना होता है, प्रायोन्स बना होता है या जीन्स बना होता है। केवल प्रोटीन के क्या बने होते हैं? तो प्रायोन्स बने होते हैं। तो इसका सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि केवल प्रोटीन के क्या बने होते हैं? तो प्रायोन्स जो होता है आपका केवल प्रोटीन का बना होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, देखिए अगला नंबर का क्वेश्चन है कि डीएनए पाया जाता है। आपको बताना है कि डीएनए कहाँ पे पाया जाता है। जैसे कोशिका द्रव्य में पाया जाता है, केंद्रक द्रव्य जो होता है उसमें पाया जाता है, या केंद्रिका में पाया जाता है, या केंद्रक में पाया जाता है। तो यहाँ पे ध्यान दीजिए, आपसे क्या पूछा है कि डीएनए, डीएनए जो होता है केवल और केवल केंद्रक द्रव्य में पाया जाता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? बी वाला ऑप्शन सही होगा। इसको पढ़ लीजिएगा आप जरूर से। अगला क्वेश्चन है कि टेस्टोस्टेरॉन हार्मोन का कार्य नहीं है, यानी आपको यहाँ बताना है कि टेस्टोस्टेरॉन जो हार्मोन है इसका कार्य कौन सा नहीं है। तो यहाँ पे ध्यान दीजिए कि लड़कों में यौवन अवस्था के लक्षणों का नियंत्रण करना ये टेस्टोस्टेरॉन हार्मोन का कार्य है। शुक्राणुओं के उत्पादन के निर्माण में भी इसका बहुत उपयोग है। इसके अलावा शरीर वृद्धि के लिए भी उपापचयन का नियमन भी करता है। लेकिन टेस्टोस्टेरॉन जो हार्मोन का जो कार्य नहीं होता है वह हड्डियों और पेशियों का विकास के निर्माण में इसका कोई उपयोग नहीं होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन सही होगा, क्योंकि यहाँ पे नहीं पूछा है आपसे ना कि टेस्टोस्टेरॉन हार्मोन का कार्य नहीं है, तो कार्य यही नहीं है आपका कि हड्डियों और पेशियों का विकास करने में इसका कोई उपयोग नहीं होता है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न देखिए आपको क्या है कि केवल जल में घुलनशील होता है। देखिए जल में घुलनशील सिर्फ दो ही विटामिन है, कौन कौन सा है? तो जल में जो घुलनशील जो विटामिन है सिर्फ दो है, कौन कौन सा? बी और सी है। और इसको याद कैसे रखेंगे? गई भैंस पानी में, कैसे याद रखेंगे? गई भैंस पानी में, तो बी से याद कीजिए भैंस और सी से, ठीक है, तो भैंस बी सी से हो जाएगा भैंस, यानी कि भैंस जो होता है पानी में रहता है, इसका मतलब बी और सी क्या हो जाएगा आपका पानी में रहेगा। इसका मतलब केवल जल में घुलनशील क्या होता है? बी और सी होता है। अब ऑप्शन देखिए, ऑप्शन में देखेंगे तो कहीं बी तो दिया नहीं है लेकिन सी दिया है, तो इसका सही जवाब क्या होगा? डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो केवल जल में जो घुलनशील होता है क्या होता है? विटामिन बी और सी जो होता है केवल जल में घुलनशील होता है। इसके अलावा अन्य जितने भी विटामिन आपको मिलेंगे वो जल में घुलनशील नहीं होता है। जैसे विटामिन ए हुआ, विटामिन के हुआ, विटामिन डी हुआ, ये जल में घुलनशील नहीं होते हैं। ये किसमें घुलनशील होते हैं? तो वसा में घुलनशील होते हैं। तो इसको याद रखिएगा, जो ए के डी ये जो शेष बच रहे हैं आपके, ये वसा में घुलनशील होते हैं। ठीक है, जल में घुलनशील सिर्फ बी और सी होता है, इसको जरूर ध्यान रखिएगा। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न आपका क्या है? पैंतीस नंबर का देखिए एटीपी तथा N A D P comma two H का निर्माण होता है। आपको बताना है सीधे सीधे कि एटीपी तथा N A D P two H का निर्माण कहाँ पे होता है। तो आप सभी को पता है कि एटीपी का निर्माण कहाँ पे होता है, तो ये होता है माइटोकॉन्ड्रिया में। ठीक है, कहाँ पे होता है? तो माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। ठीक है, इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? ए वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न आपका क्या है, केवल न्यूक्लिक अम्ल, यहाँ ध्यान दीजिएगा, केवल न्यूक्लिक अम्ल और प्रोटीन्स के बने होते हैं, यानी कि न्यूक्लिक अम्ल और प्रोटीन्स यहाँ पे कौन बना होता है? जीवाणु बना होता है, क्लोरोप्लास्ट बना होता है, विषाणु बना होता है या प्रियांश बना होता है। तो देखिए यहाँ पे क्या है कि न्यूक्लिक अम्ल और प्रोटीन्स के बने जो होते हैं विषाणु बना होते हैं, तो इसका सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। यानी विषाणु का जो निर्माण होता है न्यूक्लिक अम्ल और प्रोटीन से निर्माण होता है इसका। अगला देखिए, पुरुष में लिंग गुणसूत्र होते हैं। देखिए यहाँ पे सीधे सीधे याद रखिए कि पुरुष में जो होता है एक्स वाई लिंग गुणसूत्र होते हैं, जबकि जो स्त्री होती है, जो महिलाएं होती हैं, उसमें आपका एक्स एक्स गुणसूत्र होता है। तो दोनों प्रश्न में से कोई एक प्रश्न आपका पूछ सकता है। यहाँ से पूछा है कि पुरुष में लिंग गुणसूत्र होते हैं तो क्या होते हैं? एक्स वाई। तो इसका सही जवाब क्या होगा? ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। जब स्त्री या महिला में पूछे तो वहाँ पे क्या होगा? एक्स एक्स गुणसूत्र होता है। दोनों प्रश्नों का यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न आपके सामने है, देखिए कौन सा प्रश्न है कि पित्त रस का स्राव होता है, यानी पित्त रस का स्राव कहाँ से होता है ये बताना है आपको। तो ऑप्शन है पित्ताशय से होता है, यकृत से होता है, अग्न्याशय से होता है या अमाशय से होता है। तो पित्त रस जो होता है उसका स्राव कहाँ से होता है? तो यकृत से होता है। इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए, कौन सा पादप हार्मोन है? पादप हार्मोन का मतलब होता है जो सिर्फ पादप मतलब पेड़ पौधे में पाया जाता है। इंसुलिन, थायरॉक्सिन, एस्ट्रोजन, साइटोकाइनिन। देखिए जो पादप हार्मोन होते हैं जो पेड़ पौधा में केवल पाए जाते हैं वो होता है साइटोकाइनिन। इसका सही जवाब क्या होगा? डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो पादप हार्मोन कौन सा है? साइटोकाइनिन। इसे आप जरूर याद रखिए। ठीक है, यहाँ पे देख लीजिए पूरे प्रश्न को, यहाँ पे लिखा है साइटोकाइनिन। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए यहाँ पे चालीस नंबर का जो क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा आहार श्रृंखला श्रृंखला का निर्माण करता है? देखिए आहार श्रृंखला का मतलब होता है कि जो एक दूसरे के ऊपर निर्भर होते हैं। जैसे देखिए घास को क्या गेहूं खाएगा, गेहूं कोई आम खाएगा? नहीं, ये कभी ऐसा नहीं होता है। घास को बकरी, जैसे घास को बकरी खा सकती है, बकरी को मानव खाता है, ये सही है। तो इसका मतलब ये आहार एक श्रृंखला एक क्रम में है। जैसे घास उगेगा तो उसको बकरी खाएगी और बकरी को क्या होता है, मनुष्य खाते रहते हैं, तो एक श्रृंखला बन जाता है। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके अलावा देखिए बकरी गाय हाथी, तो क्या बकरी को गाय खाती है? तो ऐसा होता नहीं है, बकरी को कहाँ से गाय खाएगी? तो इसका सही जवाब नहीं होगा। घास को मछली खाएगी? नहीं, घा, घास को मछली नहीं खाएगी। और मछली को क्या गाय बकरी खाएगी? नहीं, ये भी ऑप्शन नहीं सही होगा। तो इसका सही जवाब क्या होगा? जो आहार श्रृंखला क्या आपका बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए इकतीस इकतीस करें इकतालीस नंबर का कि इंसुलिन नामक हार्मोन स्रावित होता है। अब यहाँ बताना है कि जो इंसुलिन नामक हार्मोन है उसका स्राव कहाँ से होता है? अमाशय से, यकृत से, वृक्क से या अग्न्याशय से। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा आप, यहाँ पे पूछा है कि इंसुलिन नामक हार्मोन का स्रावित कहाँ से होता है, तो कहाँ से होता है? अग्न्याशय से। तो इसका सही जवाब क्या होगा? डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। पत्तियों पर कलियां विकसित होती है, यानी पत्तियों पर कलियां कैसे विकसित होती है? देखिए ऑप्शनों को ध्यान से पढ़ के इसका आंसर दीजिएगा कि पत्तियों पर कलियां विकसित होती है, तो ऑप्शन है पुदीना में, आलू में, ब्रायोफिलम में, सभी में। ठीक है, देखिए बयालीस नंबर का जो सही जवाब होगा सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि पत्तियों पर कलियां विकसित होती है तो किसमें होती है? ब्रायोफिलम में होती है। अगला प्रश्न देखिए तिरालीस नंबर का, आनुवांशिक विज्ञान के जनक है, यानी आनुवांशिक विज्ञान के जनक कौन है आपको बताना है। एच जे मूलर जी हैं, Charles Darwin, Gregor Johann Mendel, J D Watson. ठीक है, तो आनुवंशिकता के जनक किसे माना जाता है? तो ग्रेगर जॉन मेंडल को माना जा, माना जाता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो तिरालीस का आपका कौन सा सही होगा? सी वाला ऑप्शन। यहाँ से प्रश्न आपको थोड़ा सा चेंज करके भी पूछ देता है कि मेंडल किससे संबंधित है, तो मेंडल जो है आपके आनुवंशिकता से संबंधित। इस प्रश्न को ऐसे भी पूछा गया है आपसे पेपर में। तो मेंडल किससे संबंधित है? तो आनुवंशिकता से संबंधित, इसे याद रखिएगा। अगला चौवालीस नंबर का देखिए क्या है आपका, यहाँ पे ध्यान दीजिए चौवालीस नंबर के प्रश्न को। दो डीएनए तंतु आपस में जुड़े होते हैं ना, यहाँ पूरा प्रश्न देख लीजिए। दो डीएनए तंतु आपस में जुड़े होते हैं तो कैसे जुड़े होते हैं ये आपको बताना है। ठीक है, तो देखिए जो दो दो डीएनए तंतु आपस में जो जुड़े होते हैं उसे क्या बोलते हैं? हाइड्रोजन बंध द्वारा आपस में जुड़े होते हैं। तो इसका सही जवाब क्या होगा? डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि दो डीएनए तंतु आपस में एक हाइड्रोजन बंध के द्वारा आपस में जुड़े होते हैं। ठीक है, इस प्रश्न को याद रखिएगा। अगला सवाल देखिए पैंतालीस नंबर का कि समजात अंगों का एक उदाहरण माना जाता है। यहाँ ऑप्शन देखिए, हमारा हाथ तथा कुत्ते के अग्रपाद ये समजात अंग होते हैं। हमारे दांत तथा हाथी के दांत समजात अंग के अंतर्गत आते हैं। आलू एवं घास के ऊपरी भूस्तरीय जो भाग होता है क्या होता है? समजात अंग के अंतर्गत आते हैं। इसका सही जवाब क्या होगा? डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए आप छियालीस नंबर का कि प्राकृतिक वर्णवाद का प्रतिपादन किसने किया। ये प्रश्न आपके पेपर में बहुत ज़्यादा पूछा है कि प्राकृतिक वर्णवाद जो है इसका प्रतिपादन किसने किया था। तो ऑप्शन है लैमार्क ने किया, डार्विन ने किया, मेंडल ने या मार्गन ने। तो प्राकृतिक वर्णवाद जो है इसका प्रतिपादन किसने किया था? तो डार्विन ने किया था। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। जबकि मेंडल के बारे में अभी बताएं, मेंडल किससे संबंधित है? तो आनुवंशिकता से संबंधित है और डार्विन प्राकृतिक वर्णवाद से संबंधित है। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं।
सैंतालीस नंबर का सवाल देखिए, निम्न में से किस पौधे में पुष्प एक लिंगिक होता है? आपको बताना एक लिंगिक पुष्प किसमें होता है। ऑप्शन है पपीता, गुड़हल, सरसों, मटर। तो यहाँ पे पौधे में एक लिंगिक किसमें होता है? तो ये होता है पपीता में। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, इसे जरूर आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखिए, मादा जनन तंत्र में किस भाग में कॉपर टी, यहाँ पे ध्यान दीजिए, यहाँ क्या पूछा है, कॉपर टी स्थापित किया जाता है। देखिए आप इस प्रश्न को जरूर ध्यान से पढ़ लीजिएगा कि कॉपर टी किसमें स्थापित हो जा होता है, अंडाशय में होता है या अंडवाहिनी में होता है, गर्भाशय में या योनि में होता है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे क्या है आपका कि जो कॉपर टी का जो स्थापित किया जाता है वह गर्भाशय में किया जाता है। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि मादा जनन तंत्र के किस भाग में कॉपर टी स्थापित किया जाता है, तो गर्भाशय में किया जाता है। अगला प्रश्न देखिए आपका टोटल साठ प्रश्न है, ठीक है, तो आप टोटल साठ प्रश्नों को जरूर लिख लीजिए, ठीक है, बार बार इस चीज़ को बोल रहे हैं आप सभी को। देखिए उनचास नंबर का है कि स्वास्थ्य मनुष्य में सामान्य रक्तदाब यानी बीपी होता है। तो आप सभी को पता है ये प्रश्न, ये सब प्रश्न तब एक प्रकार का वायरल है। बीपी जो होता है कितना होता है, यानी सामान्य रक्तदाब क्या होता है, तो एक सौ बीस बटा के अस्सी जो होता है क्या होता है, सामान्य रक्तदाब के अंतर्गत आता है। तो इसे याद रखिएगा एक सौ बीस बटा के अस्सी, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए पचास नंबर का कि कौन सा समजात अंगों का सर्वश्रेष्ठ उदाहरण है। फ्रेंड्स अब बस केवल दस प्रश्न बचे हैं, तो आप वीडियो को छोड़ के मत जाइए, वीडियो लास्ट तक पूरा देखिए। पचास नंबर का क्या है कि कौन सा समजात अंगों का सर्वश्रेष्ठ उदाहरण माना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आपका चमगादड़ और पक्षियों के जो पंख होते हैं यही क्या होते हैं, समजात अंग के माने जाते हैं। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, इसे याद रखिए और लिख भी लीजिए। अगला प्रश्न देखिए इक्यावन नंबर का कि द्विखंडन विधि द्वारा अलैंगिक जनन होता है। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा क्या पूछा आपसे, द्विखंडन विधि द्वारा अलैंगिक जनन किसमें होता है। ऑप्शन दिया है अमीबा में होता है, प्लाज्मोडियम में होता है, या ब्रायोफिलम में होता है, या आलू में होता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए द्विखंडन विधि के द्वारा जो अलैंगिक जनन होता है वो अमीबा में होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए आपका क्या है बावन नंबर का कि जठर ग्रंथियां उपस्थित होती है। आपको बताना कि जो जठर ग्रंथियां होती है वो किस में उपस्थित होती है, छोटी आंत में होती है जठर ग्रंथि, या आमाशय में होता है, या अग्न्याशय में होता है, या बड़ी आंत में होता है। तो जो जठर ग्रंथियां होती है ये एक प्रकार की आमाशय में उपस्थित होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, इसे आप जरूर याद रखिए। अगला प्रश्न देखिए आपका क्या है कि प्रकाश संश्लेषण होता है तो उसके दौरान क्या संश्लेषित नहीं होता है। देखिए अभी तक आपने एक प्रश्न पढ़ा था कि प्रकाश संश्लेषण के द्वारा किसकी किसकी आवश्यकता पड़ती है, तो आवश्यकता पड़ती है आपकी कार्बन डाइऑक्साइड की, जल की, उस समय आपका प्रकाश की ऊर्जा की आवश्यकता पड़ती है। लेकिन यहाँ पे पूछा कि जब प्रकाश संश्लेषण होता है तो उस समय किसकी आवश्यकता नहीं पड़ती है या क्या संश्लेषित नहीं होता है, तो ऑक्सीजन जो होता है आपका संश्लेषण नहीं होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि प्रकाश संश्लेषण जब होता है तो उस समय आपका ऑक्सीजन का संश्लेषण नहीं होता है। इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न देखिए चौवन नंबर का क्या है आपका कि पत्तियों द्वारा कायिक प्रजनन होता है। अब यहाँ पे देखिए किसके द्वारा पूछा है, पत्ती के द्वारा पूछा है कि पत्ती के द्वारा कायिक प्रजनन किसमें होता है, ब्रायोफिलम में होता है, आलू में, चने में या गुलाब में होता है। तो गुलाब में तो आपका तना के द्वारा होता है कायिक प्रजनन, तो आपको अभी बताए थे कि तना के द्वारा जो गुलाब में होता है कायिक प्रजनन होता है। जबकि पत्ती के द्वारा पूछेगा तो पत्ती के द्वारा किसमें होता है, ब्रायोफिलम में होता है। इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि पत्तियों द्वारा कायिक प्रजनन किसमें होता है, तो ब्रायोफिलम में होता है। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए आपका, बस आपका पाँच छः क्वेश्चन और आ गया है, वीडियो को बस देखिए और लिख लीजिए सभी क्वेश्चनों को। ठीक है, शुक्राणुओं का निर्माण होता है, तो शुक्राणुओं का निर्माण कहाँ पे होता है, तो शुक्रवाहिका में होगा, अंडाशय में होगा, वृषण में या यकृत में। तो शुक्राणुओं का निर्माण किसमें होता है, तो शुक्राणु शुक्राणुओं का जो निर्माण होता है आपका फ्रेंड्स वो होता है वृषण में। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि शुक्राणुओं का निर्माण वृषण में होता है। अगला प्रश्न देखिए छप्पन नंबर का, कूपिका वायु कोष्ठिका पाई जाती है, यानी कि आपको सीधा सीधा बताना है कि जो कूपिका होता है वो कहाँ पे पाई जाती है, यकृत में, फेफड़े में होता है या अमाशय में होता है या जीभ में होता है। जो कूपिका होगा या जिसे हम वायु कोष्ठिका कहेंगे, तो वायु किसके द्वारा होता है, फेफड़े के द्वारा होता है ना, तो कहाँ पे होता है, तो फेफड़े में होगा। तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए संतावन नंबर का कि मेंडल के अनुसार मटर के पौधों में निम्नलिखित में से कौन सा जीनोटाइप लंबे तने व झुर्रीदार बीजों के लक्षण व्यक्त करता है। तो पहले तो यही याद रखिए कि जो मेंडल है वो मेंडल के क्या है आपका, मटर के पौधे पर अपना प्रयोग किए थे। अब यहाँ बताना कि जीनोटाइप लंबा है और झुर्रीदार बीजों के लक्षण व्यक्त करता है, ये बताना है आपको। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए कि आप लंबे पौधे के लिए अभी पढ़े हैं कि कैपिटल टी कैपिटल टी होता है और झुर्रीदार बीज के लिए स्मॉल आर स्मॉल आर हो जाता है। इसका मतलब T T small R small R हो जाता है, तो इसका मतलब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। गोल के लिए क्या होता है, गोल के लिए आप सभी को अभी प्रश्न कराए थे, गोल के लिए होता है कैपिटल आर कैपिटल आर होता है, लंबा के लिए कैपिटल टी कैपिटल टी और झुर्रीदार के लिए स्मॉल आर स्मॉल आर. तो यहाँ पे लंबे तने और झुर्रीदार बीज के लिए पूछा है तो ये सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा।
अगला देखिए, कुछ ऐसे प्रश्न जो है आपके 2023 के पेपर में पूछ लिया गया था, बस इसको वन लीनियर क्वेश्चन की तरह बस एक बार देख लीजिए। जिसे यहाँ पे है कि चिपको आंदोलन कहाँ आयोजित किया गया था, तो ये चिपको आंदोलन जो होता है कहाँ से आयोजित किया गया था, तो हिमालय के गढ़वाल क्षेत्र से इसको आयोजित किया गया था। तो इसको प्रश्न को याद रखिए, 2023 के पेपर में पूछा गया है। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था कि किस देश को पवनों का देश कहा जाता है, तो आप सभी को प्रश्न जब 2023 का पेपर देखे होंगे तो उसमें देखे होंगे डेनमार्क ऑप्शन में। तो किस देश को पवनों का देश कहा जाता है, तो डेनमार्क जो होता है उसे पवनों का देश कहा जाता है। इसके अलावा इस प्रश्न को तो आप जरूर याद रखिए कि पुनरुद्भवन होता है, यानी पुनरुद्भवन जो प्रक्रिया होती है किसमें होता है, ये होता है हाइड्रा और प्लेनेरिया में। तो हाइड्रा प्लेनेरिया जो होता है उसमें पुनरुद्भवन होता है। अगला प्रश्न आपका 2023 में ये प्रश्न पूछा था कि भारत के जल पुरुष के नाम से प्रसिद्ध है, तो कौन से प्रसिद्ध है, तो राजेंद्र जो सिंह है भारत के जल पुरुष के नाम से प्रसिद्ध है। ठीक है, अगला प्रश्न आपका बासठ नंबर का है कि नवीकरणीय ऊर्जा का एक पर्यावरण हितैषी स्रोत है। ठीक है, तो पर्यावरण हितैषी स्रोत का मतलब ये होता है कि जो पर्यावरण को क्या करता है कि दूषित नहीं करता है। तो आपका जो पर्यावरण को दूषित नहीं करेगा तो पवन ऊर्जा हो गया, सौर ऊर्जा हो गया, जल ऊर्जा हो गया, ये सब पर्यावरण को प्रदूषित नहीं करेगा। इसका मतलब यह पर्यावरण का एक हितैषी स्रोत है। तो यहाँ पे क्या था, ऑप्शन में पवन ऊर्जा था तो आप पवन ऊर्जा लगाना था। इसके अलावा आपको जल ऊर्जा, सौर ऊर्जा ये सब मिलेगा तो आप उसको ऑप्शन में लगा सकते हैं। पर्यावरण हितैषी का मतलब आप समझ गए होंगे, जो पर्यावरण को दूषित न करे वो सभी क्या होते हैं, पर्यावरण हितैषी स्रोत होते हैं। यहाँ पे आपके जीव विज्ञान के सबसे इम्पोर्टेंट जितने भी आपके बासठ क्वेश्चन थे वही यहाँ पे कराए हैं। इन प्रश्नों को आप पेपर देने से पहले सिर्फ इन प्रश्नों को देख के चले जाइए, एक भी प्रश्न इन बासठ क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन भी बाहर जाने वाला नहीं है। तो फ्रेंड्स, इसी प्रकार के रसायन विज्ञान हो गए, भौतिक विज्ञान हो गए, सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको कराने वाले हैं। इन सभी प्रश्नों का आप जरूर लिख लीजिए। इसके बाद आपको रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान, हिंदी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराने वाले हैं। तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के पास इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें।